साथ जुड़ गए हैं। श्रीकांत जी नमस्कार, कौन सा शेयर है आपके पास?
नमस्ते। uh, मेरे पास Yes Bank का शेयर है फिफ्टी थाउजेंड।
जी
आइडिया है कि मुझे एक्चुअली और अक्यूमुलेट करना है up to one lakh shares and it is a long term investment for about next two to three years. My average buying price is eighteen rupees fifty paise right now. But because ये एक्चुअली मैं अक्यूमुलेट कर रहा हूँ लास्ट uh, चार पाँच साल से।
Shrikant ji, आपने कब खरीदे शेयर ये? चार पांच साल से। कोई खास वजह Yes Bank पर बुलिश होने की?
बिकॉज आई थिंक uh, सभी uh, बड़े बैंक जो है ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, सो आई थिंक इट्स अगर मैं नेक्स्ट तीन चार साल के लिए इन्वेस्टेड रहा हूँ at least fifty rupees to seventy five rupees मेरे ख्याल से जाएगा Yes Bank.
ठीक है, चलिए रवि से जानते हैं। रवि, Yes Bank हमने देखा था कि रिसेंटली बाईस तेईस तक गया और बहुत तेज़ी से ये शेयर चला है और तमाम जो बड़े एक्सपर्ट्स हैं वो क्वेश्चन जता रहे हैं कि जो री रेटिंग के जो ट्रिगर्स थे वो कहीं ना कहीं अब एग्जॉस्ट हो गए हैं और हाल फिलहाल बड़ी तेज़ी की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। लेकिन चूंकि इनका लंबी अवधि का निवेश है इसमें और, और एडिशनल शेयर खरीदना चाहते हैं इतना ही, क्या आपको लगता है कि ये वो बैंक है जो लंबी अवधि के लिए दांव लगाया जा सकता है?
देखिए, ये तो पर्सनल चॉइस पे इनका जो सेंटिमेंट समझ में आ रहा है अभिषेक जी, तो मैं एक बिल्कुल इनको उस हिसाब से ही बता देता हूँ। देखिए, अभी अट्ठारह रुपए का भाव चल रहा है। मेरी हिसाब से अगर आप इस समय की कैलकुलेशन देखें तो बहुत जल्द आपको पंद्रह और तेरह के भाव देखने को मिल सकते हैं। तो आपकी चॉइस है, आप पंद्रह पे अगर खरीदे तो शायद वो ज्यादा अच्छा लेवल होगा, इसलिए करंट लेवल पे तो बिल्कुल एंट्री नहीं बनती। अब बात आती है कि तीन साल के लिए आपने निवेश की सोची है और तीन साल चार साल तक आप इस स्टॉक को रख सकते हैं। देखिए, स्टॉक से प्यार मत करिए, प्यार करिए अपने रिटर्न से। कोई भी स्टॉक आपको जो आप परचेज कर रहे हो उससे कभी भी सेंटिमेंट मत जोड़िए, क्योंकि वो हमेशा आपको नुकसान देता है, मेरा ऐसा मानना है। तो मैं समझता हूं मार्केट में तीन साल में अगर मार्केट यहां से चलता है और चालीस परसेंट अगर मार्केट चल जाता है, तीस परसेंट मार्केट चल जाता है, तो Yes Bank हो सकता है आपको दस परसेंट भी चलता हुआ नजर ना आए, या फिर दस परसेंट या बारह परसेंट रहे, लेकिन रिस्क बड़ा हो सकता है। तो मुझे लगता है आपको एक बार जरूर सोचना चाहिए दोबारा इन्वेस्टमेंट के लिए। अच्छे बैंक्स में निवेश करिए जिनकी नंबर्स अच्छे हैं, पोटेंशियल अच्छा है। अगर चार साल के लिए, तीन साल के लिए अगर स्टॉक की बात करें बैंकिंग सेक्टर में रहना, बैंक ऑफ बड़ौदा आपको तो मुझे लगता है कि साढ़े तीन सौ रुपए, चार सौ रुपए अगर हो जाएगा तो वो डबल हो जाएगा, तो आप उस पर भी निवेश करने की सोच सकते हैं। बट ये आपका पर्सनल कॉल है, तो फिलहाल अभी एंट्री के लिए थोड़ा सा वेट कर लीजिए, पंद्रह रुपए के आसपास आता है तो वापस एक बार अभिषेक जी को कॉन्टेक्ट कर लीजिए।
<laughs> जी बिल्कुल। तो आ, फिलहाल अभी इन मौजूदा स्तरों पर एवरेज करने की राय नहीं दी जा रही है। ये थोड़ा स्टॉक और नीचे आ सकता है, समय देना पड़ेगा आपको। आ, अगर आप दे सकते हैं तो बने रहिए, वरना आपको कुछ और भी यहाँ पर चॉइसेस बता दी गई हैं।